आज की वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं साइंस के एक इंपॉर्टेंट टॉपिक को that is hydrophobic and hydrophilic के बारे में। Hydrophobic Hydrophobic में हाइड्रो का मतलब होता है वाटर एंड फोबिक का मतलब होता है डर यानी फियर। इसीलिए Hydrophobic मॉलिक्यूल को हाइड्रोफोब्स कहा गया है क्योंकि ये पानी से डरते हैं, या तो यूँ कहिए कि ये मॉलिक्यूल पानी के साथ मिक्स नहीं होते और डिजॉल्व नहीं होते। There are many example of hydrophobic molecule in our daily life, जैसे कि ऑयल, फैट, ग्रीस, अल्केन, ये सभी Hydrophobic हैं because they do not dissolve in water. चलिए इसे एक एग्जांपल से समझते हैं, oil and water. Oil and water कभी भी डिजॉल्व नहीं होंगे यानी मिक्स नहीं होंगे because oil hydrophobic है जो पानी से दूर भागता है। बहुत से प्लांट ऐसे हैं जिनकी लीव्स में आपको Hydrophobic की कोटिंग देखने को मिलेगी। एग्जाम्पल के तौर पर देखें लोटस के लीव्स को। आइए अब बात करते हैं Hydrophilic के बारे में। Hydrophilic में हाइड्रो का मतलब होता है वाटर एंड फिलिक का मतलब होता है लव, यानी वो मॉलिक्यूल जो पानी से प्यार करते हैं उन्हें हम Hydrophilic कहते हैं, या यूँ कहें जो पानी में मिक्स हो जाएं उन्हें हम Hydrophilic कहते हैं। Hydrophilic के एग्जाम्पल भी आपको डे टू डे लाइफ में देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि सॉल्ट, शुगर, अमीनो एसिड, ये सभी Hydrophilic हैं क्योंकि ये पानी के साथ ईजिली डिजॉल्व हो जाते हैं। चलिए इसे Soap के एग्जाम्पल से समझते हैं। Soap बेसिकली कार्बोनिक एसिड की लॉन्ग चेन है जो सोडियम और पोटेशियम से बनी हुई है। तो अगर हम Soap के स्ट्रक्चर को देखते हैं तो उसके मॉलिक्यूल के दो पार्ट होते हैं। एक होता है हेड जो होता है Hydrophilic एंड दूसरा होता है टेल जो होता है Hydrophobic. तो जब हम कपड़ों को साबुन के साथ वॉश करते हैं तो ये मॉलिक्यूल डर्ट के साथ स्टिक हो जाते हैं और एक स्पेरिकल सा स्ट्रक्चर बनाते हैं जिसे हम कहते हैं मिसल। इसमें जो Soap मॉलिक्यूल का हेड पार्ट है वो वाटर के साइड रहेगा क्योंकि वो होता है Hydrophilic, और जो टेल पार्ट है वो डर्ट और ऑयल से स्टिक रहेगा क्योंकि वो होता है Hydrophobic. तो अगर शर्ट में डर्ट और ऑयल हैं तो ये मॉलिक्यूल एक स्पेरिकल सा स्ट्रक्चर बना देंगे मिसल डर्ट के आसपास। तो अगर हम शर्ट को जब वॉश करेंगे तो ये मॉलिक्यूल डर्ट और ऑयल को शर्ट से बाहर निकाल देंगे और इस तरह जो पानी है वो गंदा हो जाएगा और कपड़े साफ हो जाएंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए कीप लर्निंग कीप शाइनिंग।